हेलो इस्टूडेंट्स, वेलकम टूम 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 चैनल जी एस इस्टरी पॉइंट, चले हमारी जो करेंट अफिर की क्लास से इसको कंटिन्यू करते हैं, जिसमें हम पूरे साल भर में जितने भी आपके इवेंट हुए हैं और जो इंपोर्टेंट ह आपके परिक्षा की दिष्टी से, उसको हम यहां पे डिसकस करेंगे, देखे, इसमें मैंने बहुत सौर्ट में यह नोट्स को तयार किया हुआ है, और इन सौर्ट नोट्स में ही आपके वो सारे इवेंट कवर हो जाएंगे, जो आपके एक्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो चीजों को ध्यान से समझते चलिएगा, याद करते चलिएगा, ताकि जो कोश्चन आपके करेंट से आते हैं, वो जो है आप उन कोश्चन को कर पाएंगे, क्लियर है, और इससे पहले भी जो है वीडियो अपलोड कर दिये गए हैं करेंट अफेर पे, तो अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है, तो आप चैनल के प्लेलिस्ट पर जाएगा, और वहाँ पर जो है आपको करेंट अफेर 2020 करके एक प्लेलिस्ट मुलेगा, जहां से आप जो है इससे पहले के सारे वीडियो को देख सकते हैं, तो चलिए देखते हैं, और सबसे पहले हम इसथापित किया गया है, फूछा जा सकता है, कै भारती नौशेना का सबसे बड़ा सौर उर्जार सेयंत्र जो है कहां इस्थापित किया गया है, तो एजी माला में, तторииके याद रखेगा, एजी माला, गोराखपूर में जो तेरा कोटा है, काफी मतलब तेरा कोटा के हैं उसके लिए बहुती महतवोड है हाली में जो आरो यारो का एक्साम हो है उसमें भी जो है ये पूछा जा चुका है ठीक है मिलाने को भी दे दिया जाता है तो उसको भी ध्यान रखेगा चंबल अभ्यारन जो है न्यूज में था तो यह तीन अभ्यारन जो है फैले होए हैं आगे देखते हैं भारत की पहली वानिट जिक बेवपारिक एल एंजी ठीक है बस लॉंच जो है कहा हुआ है ठीक है बस मतलब एल एंजी जो बस का लॉंच जो है एल एंजी जो गैस है आपका liquid natural gas जो है तो इसके लिए जो है कहां launch किया गया है तो kochi में kochi कहां है आपको पता है केरल में तो यहां पर यह launch किया गया है आगे देखते हैं भारत की पहली dolphin वेट साला जो है कहां खोल है ठीक है बनाइ गई है देखें यह आपके exam के लिए जो अधर स्टेट है या जो एक्जाम होने वाले उसके लिए महत्पुड है साथ ही साथ जो है ये बिहार के लिए भी इतना ही महत्पुड है तो आगे जो अभी BPSC का एक्जाम होने वाला है उसमें जो है ये कोश्चन अवश्य ही आएगा तो इसको ध्यार रखेगा ठीक है भारत की पहली डॉल्फिन वेजसाला जो है विक्रम सीला गंगा डॉल्फिन जो है अभ्यारन है ठीक है जो कहां है तो भागलपूर में है ठीक है, तो पहली डॉल्फिन वेशाला बनाई गई है, विकरंशिला निगंगा डॉल्फिन अब्यारन में, और ध्यार रखे है जो डॉल्फिन है ठीक है, डॉल्फिन को जो है ऑयू सीने की संकट ग्रस्त स्रेणी में रखा गया है, तो इसको ध्यान रखेगा, आगे चलिये देखते हैं तो देश का पहला सौरम उर्जा संचालित बयूरोक ठीक है कहां है कहां बनाय गया है तो सौरम उर्जा संचालित बयूरोक जो है आपके गुझरात में जो आप कक्च की खाड़ी है । Bundesregierung आपको याद रखना है गुझरात में जो चालित किया जा रहा है, आगे याद रखें, विश्चु का सबसे उचा रेल पूल जो है, कहां बनाया जा रहा है, तो मड़ीपूर में, और मड़ीपूर में कौन सी नदी पर है, तो आईरिंग नदी पर, या ये भी question पूछ सकता है, कि आईरिंग नदी कहां बैती है, तो पूचा रेल पूल जो है, मड़ीपूर के आईरिंग नदी पर है, ठीक है, और इसके साथ ही आप रखेगा, कि सबसे बड़ा जो विद्धूती कृत, रेल सुरंग जो है, बड़ा लंबा कहां पर है, ठीक है, ये question है, पिछले साल का है, और ये जो है, इस बार पूछा जा सकता है, तो ये जो है, आपके आंधर प्रदेश में है, और कहां से कहां तक है, तो चेरलो परली से रापूर तक जो है, ये रेल सुरंग बनाई गई है, एक याद रखेगा, बुरूर यांग सरनार्थी, जो ये जो है, त्रिपूरा में है, ये बुरूर यांग क्या है, त त्रिपूरा में आके रह रही है, ठीक है, त्रिपूरा में आके बस गई है, तो यहां से इसको मतलब इन जनजातियों को जाने के लिए कहा जा रहा था, तो इन जनजातियों ने क्या किया, कि उन्हों ने ये कह दिया, कि अब हम जब यहां रह रहे हैं, तो हम यहां ही और यहां से नहीं जाएंगे, ठीक है, तो याद रखेगा, अगर पूछा जाता है, बुरु रियांग, जो सरनार्थी का जो केस है, कहां से संबंधितर त्रिपूरा से, और यह क्या है, जन जाती है, जो मेल्ली जो है, मड़ीपूर है, अश्रम त्रिपूरा वाले छेत्र में जो है, यह पाई जाती है, और मेल्ली जो यह जन जाती है, वो मड़ीपूर की जन जाती है, ठीक है, तो इतनी चीज़े आपको ध्यान रखनी, जन जाती से काफी कोशन पूछे जाते हैं, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है, चलिए आगे देखते हैं, तो देखे, यहा इस्थान किसको प्राप्त हुआ है तो गुजरात को प्राप्त हुआ है, क्लियर है? याद रखिए एक है आपका गरूर पोल्टर, यह गरूर पोर्टल जो है आपके जो एविएशन मिनिस्ट्री है गवर्मेंट ऑफ इंडिया की उसके तरह यह पोर्टल लॉंच किया गया है इसमें क्या है? इसका फूल फॉर्म भी आप देख लीजे तो इसको आपको समझ आ जाएगा कि इससे संबंदित है तो गुजर्मेंट अथराइजेशन फॉर रिलीफ यूजिंग ड्रोन तो इससे क्या होगा? ड्रोन का यूज करके जो है जितने कोवाइट 19 के जो रखना है और इससे जो है इससे जो कोश्चन बनेंगे वो आपसे हो जाएंगे क्लियर है यहां देखे मध्य प्रदेश में जो है एश्या का सबसे बड़ा सोलर प्लांट जो है बनाया जा रहा है ठीक है? जो MPPCS के जो इस्टूडेंट है जो MPPCS के तयार करें उसके लिए म जो है यह कोश्चन आगे अधर स्टेट में भी पूछा जागा लेकिन एमध्य प्रदेश में यह 110 परसंट यह कोश्चन आएगा ही आएगा ठीक है तो ध्यान रखेगा एसिया का जो सबसे बड़ा सोलर प्लांट है रीवा अल्ट्रा मेगा सोलर प्लांट यह मध्य प्रद इंडेक्स है उनको यहां पर रखा है लिखा है तो इसको हम देख लेते हैं मेली आपको याद रखना है कि पहले इस्थान पर कौन है और जो भारत का इस्थान है वो कौन है और किसके दोरा जारी किया जाता है जिससे पुछा जाता है उसका मैं आपको यहां पर बता देती हूँ ठीक है तो देखें ग्लोबल पीस इंडेक्स है जो जिसमें पहले नंबर पे है आपका आइसलेंड है ठीक है और यहां पे भारत का इस्थान अगर पूछा जाता है पीस इंडेक्स में तो 149 वा भारत का इस्थान है ठीक है माना विकास सुचकांग जो है इस पर मैंने एक अलग वीडियो भी बनाया हुआ है उसको भी देख लिजिएगा तो मानविकास सुचकांग पर जो है जारी कौन करता है जारी करता है इससे पूछा जाता है UNDP ठीक है और पहले इस्थान पर जो है यहाँ पर है नौर्वे और भारत का इस्थान अगर पूछा जाता है तो इसको कौन लेके आता है रिपोर्ट को WEF ठीक है काफी इंपोर्टेंट है ध्यार रखेगा और इसमें पहले स्थान पर है आइसलेंड है और भारत का स्थान 112 वा है 2020 के इंडेक्स में तो इसको ध्यार रख्येगा यहाँ पर यह भी याद रखेगा कि यह चार आयाम जारी जारी किया जाता है एक तो यहाँ पे देखा जाता है health कैसा है ठीके education तेखा जाता है और health हो गया education हो गया साथ ही साथ जो economic इस्थीती है वहाँ कि आर्थिक स्थीती कैसी है और जो political empowerment जो है इन चार आयाम पे निकाला जाता है ठीके health पे education पे ठीक है education पे निकाला जाता है और एक जो है economic condition कैसी है उस पे निकाला जाता है और जो political empowerment पे जो है ये चार आयाम है ठीक है तो इसको आपको ध्यान रखना है ग्लोबल जेंडर गेब रिपोर्ट को जो है किन आयामों पे निकाला जाता है तो उसमें option दिया था एक में दिया था आपका शिक्छा दिया था एज्युकेशन दिया था और आपका health दिया था और चौथे में आपका अराम दे दिया था ठीक है तो जो अराम है वो यहाँ पे नहीं होगा तो और भारत का इस्थान भी याद रखेगा एक सो बारवाजारी करता भी आपको याद रखना है W.E.F. आगे देखते हैं World Competitive Nace Ranking Report 2020 देखते हैं तो इसमें पहले इस्थान पे आपके Singapore है और भारत का इस्थान अगर पूछा जाता है तो भारत का इस्थान जो है 43rd है अब यहाँ पे देखें Environment Performance Index में यहाँ पे देख लिजिए काफी important है question पूछा जाएगा यहाँ से तो यहाँ पे देखें पहले नंबर पे जो है इसके Denmark है और भारत का इस्थान जो है 168 है ठीक है तो इसको आपको ध्यान रखना है Global Energy Transition Index जो है ध्यान रखेगा तो पहले नंबर पे आपका Sweden है और भारत का इस्थान 74th है World Happiness Index इंपोर्टेंट है यह वाला काफी important है question पूछे भी गए है तो ध्यार रखेगा Finland जो है यहाँ पे टॉप पे है और भारत का इस्थान 144 है ठीक है वैस्विग भूकमरी सुचकान हंगर जो इंडेक्स है उस पे भारत का ही आपको याद रखना है भारत का इस्थान जो है 102 इस्थान है clear है वैस्विग बॉधिक संपदा सुचकान जो है यहाँ पे याद रखेगा पहले नमबर पे अमेरिका है और भारत का इस्थान जो है 40 जुआ है हैंडली पासपोर्ट इंडेक्स में याद रखेगा कि पहले इस्थान पे जो है जपान है और भारत का इस्थान 84 है clear है corruption पे ध्यान रखेगा corruption में जो है भारत का इस्थान 80 के और डेनमार्क जो है पहले नमबर पे है क्लियर है चलिए अब यहां देख लेते हैं एक योजना याद रखेगा हिमालय गिरहनी सुविधा योजना किसकी है तो हिबाचल प्रदेश की है ठीक है आगे याद रखेगा भारत की पहली ट्रांस जेंडर ओपरेटर जो बनी है गुजरात की जोया खान ठीक है याद रखे तो कॉमन सर्विस सेंटर में क्लियर है इतना आगे चलिए देखते हैं लोथल में एक पूर्दगाल और भारत ने मिलकर राश्री नवहन धरोहर चंगराले बनाया है ठीक है तो इसको आपको ध्यान रखना है और यह कहा है लोथल में है चलिए आगे देखते हैं और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा जिससे जो है मुझे मोटिवेशन मिलता रहता है कि मैं आप के लिए अच्छे से अच्छे कंटेन और वीडियो लेकर आओं और साधी साथ जिनको इस्टूडेंट्स को इनकी जरूरत है उन तक भी जो है इसको पहुचाने का प्रयास कीजिएगा ठीके आगे देखते हैं यह तो हमने देख लिया था कल भी देख लिया था वर्चुल वैस्विक वैक्सिन सिखर सम्मिलन 2020 जो है कहा हुआ है ब्रिटेन में यहाँ पर एक चीज याद रखेगा गावी ठीके पूछा जाए गावी क्या है तो यह जो है ग्लोबल वैक्सिंग गठ बंधन है ठीके तो इसको ध्यान रखेगा वैस्विक वैक्सिंग गठ बंधन है ठीक है चली आगे देख लेते हैं Hagia Sophia Sangralya बहुत important है ध्यान रखेगा Turkey के Instabool में है Actually इस Sangralya को जो है अभी हाली में मजजिद में बदला गया है ठीक है तो ध्यान रखेगा Hagia Sophia Sangralya तुफार रोधी देश किसको बनाया गया है तो अमनिका को कोसित किया गया है वालमिदिर पूतिन देखे रोस के राश्ट्पति जो है वालमिदिर पूतिन अभी इसका कारेकल फिक्स कर दिया गया है और ये जो है 2036 तक जो है ये रोस के राश्टपति बने रहेंगे ठीक है आगे देखते हैं UNAC United Nation Security Corporation ठीक है तो इसमें जो है यहाँ याद रखे भारत को जो है आईस्थाई सदस्य जो है यहाँ पर बनाया गया है जो है आपका आठवी भार जो है भारत यहाँ पर आईस्थाई सदस्य बनाया है भारत के सांसा जो है यहाँ पर Ireland है, Mexico है, Kenya है और नॉर्वे को भी यहाँ पर आइस्थाइ सदस्य जो है बनाया गया है UNSC का Clear है इतना चले आगे देखते हैं यहाँ पर देखे इजराइल के पी-म भी बने हैं वो है Benjamin Netanyahu ठीक है Benjamin Netanyahu ध्यान रखेगा यहाँ देखते हैं संकल्प पर्व संकल्प पर्व ध्यान रखेगा किस्ते संबंधित है तो एक्चुली इसमें ये था कि पेड़ लगाना है ठीक है ये 28 जुन से 12 जुलाई तक ये पर्व मनाया गया था Cultural Ministry जो Government of India की जो गलग Cultural Ministry है उसके दोरा और यहां पर यह कहा गया था बर्गद है आवला है पीपल है असो का है और बेल का जो है ठीक है बेल इन पाच ट्री पे फोकस किया गया था और अगर यह ट्री नहीं लगा पाते तो भी जो है आप दूसरे पेड़ों को लगाई है ठीक है तो ट्री के जो प्लांटेशन के लिए जो है यह पर्व जो है मनाया गया था निशग्र निसग्र जो साइकलोन है ध्यार रख़ेगा निशग्र साइक्लोन एक्चलि ये अरप के सागर की साइpt से जो है यह यह जो है ट्रॉपिकल साइक्लोन है agents Ignis 6 अगर सॉकलोन आते हैं तो बंगाल के खाली से आता है. यह से बहुत टाइम बाद ़ंगा यहाँ पर अरब सागर की साइट से साइकलोन आया है जिसका नाम निशर्ग रखा गया है और यह स्निसर्ग साइकलोन है जो अरब सागर के साथ से आया है जो अरब इखाड़ी है ठीक है तो वहां से आया है और यहां पे ध्यार रखेगा जो आपका आया कहा है तो महराष्ट को मतलब प्रभावित जो राज्य हुए इंडिया में तो महराष्ट है गोवा है गुजरात है और मध्य प्रदेश है ठी गंगा की साप सफाय के लिए तो इसमें जो हाली में वर्ल्ड बैंक ने इसके लिए भारत की गौर्मेंट को रिन दिया है 400 मिलियन डॉलर का नमामी गंगे प्रोजेक्ट के लिए तो इसको आपको ध्यान रखना है कोश्चन इससे पूछा जाएगा मेंस जो अभी हुआ था आपका UPPCS का उसमें भी ये कोश्चन आया हुआ है ठीके तो ये जो है आपके प्रिलियम के जो एक्जाम होने वाले हैं 11 अक्तुबर को उसमें भी ये कोश्चन पूछा जा सकता है तो उसको आपको ध्यान रखना है ठीके आगे चलिए देखते हैं जो MSME है उनके जो परिभासा है उसमें जो है कुछ परिवर्तन किये गए हैं जो of MSME है इसके लिए जान रखेगा इनवेस्टमेंन जो यहाँ पे एक करोड करोड हो ठीके तो उसके जो वह माइक्रो करAD को मांपनी केलएक़ के दर कॉड्ân करोड़ में इसमें इनवेस्टमेंन जो है दस करोड निटस करोड आपका पचास करोड हो। ठीके अब यहां chopped उसके लिए इन्वेस्टमिंट जो है 50 करोर होना चाहिए और टर्न ओवर जो है उसका 500 करोर होना चाहिए. तो यह आपके कोशन बनने वाले हैं तो इसको ध्यान रखेंगा. मिलाने को देया जा सकता है और या फिर दिया जा सकता है कौन सा सही है. या फिर इसको स्टेटमिंट के रूप में भी जो है दिया जा सकता है. तो इनको आपको ध्यान रखना है. ठीक है देखें कूल खाद्यान देख लिजिए कितना है भारत में इस बार तो 295.67 मिलियन टन जो है खाद्यान का उत्पादन किया गया है. और इसमें सबसे ज़्यादा जो है चावल है उसके बाद गे हूँ है. ठीक है B.E.O. के एक्जाम में पूछा गया था तो इसको ध्यान रखिएगा. आगे देखते हैं एक इंडेक्स देखिए Global Manufacturing Risk Index 2020 ठीक है इसमें पहले नमबर पे चीन है दुसरे नमबर पे अमेरिका है और तिसरे नमबर पे भारत है तो इससे जो है कोशन पूछा जा सकता है. ठीक है आगे देखते हैं WTO के दौरा जो है तूर्कमेनिस्तान को 25 परवेक्चक Observation जो है सदस्च देश बनाया गया है. क्लियर है MSP देख लेते हैं इस बार जो है तो MSP आपको सब की याद नहीं रखनी है मतलब मेली MSP पूछा जाता है तो धान का ही पूछा जाता है कभी-कभी अगर पूछ दिया गया तो मक्का और सोया बीन का ठीक है नहीं तो फिर MSP जो है और किसी भी फसल का पूछा नही पूछें और ड्रुपय आपके धान के है और ग्रेट A के लिए आप इसमें 20 अड़ कर दीजिये तो आपके धान के ग्रेट A धान के लिए हो जाएगा मक्का के लिए 850 और सोया बिन के लिए 388 अशी है ठीक है मेली आपको धान का ही याद रखना है प्लियर है आगे चलिए देख लेते हैं कि भारत में संप्रेशिद धन मतलब जो बाहर से भारत में धन बेजा जाता है नराई जो बाहर रहते हैं उनके दोरा तो भारत जो है उसमें पहले इस्थान पे है ठीक है कितना बेजा गया है 83.1 अरब डॉलर जो है भारत में धन का संप्रेशन हुआ है और य चोटे राजी और यूटीस में इनको बाटा जाता है तो बड़े राजी में अगर देखते हैं तो गुजरात पहले नंबर पे हैं फिर तामिल नायडू है फिर आपका महाराष्ट है अगर यूटीस की बात करते हैं केंदर सासित प्रदेश की तो उसमें पहले नंबर पे आपके चंडीगड़े दिल्ली है फिर आपका है अंडमान निकोपर ठीक है यहाँ पे राजासु घाटा याद रखेगा इस बार जो है बजट आया जिसमें राजासु घाटा बताया अनुमानित है कि 2.3% जो है अनुमानित है ठीक है आगे राजकोशी घाटा देख लेजिएगा 3.8% जो है पिछली बार यह 3.5% था ठीक है यहाँ देखिए वर्ल्ड Economic Outlook Report 2020 जो IMF की जारी की गई है उसमें यह कहा गया है कि जो भारत का GDP है तो उसको अनुमानित किया गया है कितना 4.5% जो है अनुमानित बताया गया है IMF की दोरा ठीक है आगे देखते हैं स्थीर मुले पे देख लेते हैं पर कैपिटा इंकम को ठीक है PCI को तो 94,954 जो है आ और अगर हम चालू मुली पे देखते हैं PCI तो 1,34,226 है ठीक है यहां देखते है Pi से याद रखेगा Pi जो है एक चैट बोट है ठीक है और यह जो है भारत दोरा मतलब बनाए गए है तो यह जो है AI-based जो है चैट बोट है ठीक है तो Pi से याद रखेगा यहां पर यह देख दीजिएगा आपकी यह Pi को जो है कौन सी कंपणी ने इसको बनाया है एक राश्ट एक राशन कार्ड जो है अभी जो मतलब आया था मतलब गॉर्मेंट दोरा तो इसमें यह कहा गया है कि मार्च 2020 तक पूरा 100% जितने भी राज्य है उसमें यह लागू कर दिया जाएगा ए चलिए आज का वीडियो यहीं खतम करते हैं वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा ठीक है तो थैंक यू थैंक यू फॉर वाचिंग